वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल ये कोशन है रेशनल नमबर का जिसे हम सॉल्व करेंगे ये कंबिनेशन है डेसिमल नमबर रेसिमल नमबर तो कोशन है 1 by 7 multiplied by 0.049 plus 3 by 8 minus 7 by 20 तो ये जो multiplication है पहले हम इनको solve करेंगे तो 7 जो है वो क्योंकि 7 के table पर 49 आता है तो 7 से हम divide कर देंगे इस नमबर को तो ये हमारे पास आएगा देखिए अगर हम इसको divide करना शुरू करें decimal लग गया 0 क्योंकि ये नमबर भी 7 से छोटा है तो 0 आ जाएगा तो हमारे पास तो ये हमारे पास इस तरह से आ गया जो से मैंने अभी आपको बताया कि किस तरह से डिवाइड हो गई है तो हमारे पास यहां से नमबर आगे इनको divide करने के बाद 0.007 plus 3 by 8 minus 7 by 20 अब इस decimal को हटा के जब हम इस decimal को हटाएंगे तो हमारे पास आएगा ये 7 over 1000 7 over 1000 plus 3 by 8 minus 7 by 20 अ और तीनों रेशन नमबर को solve करने के लिए हमें LCM लेना पड़ेगा तो LCM अगर आप देखे हैं तो 1008 और 20 का जो LCM है वो 1000 हो जाता है तो इसके LCM आगे 1000 तो 1000 के table पे 1001 पे आता है तो 7 को 1 से multiply किया 8 के table पे 125 पे आता है तो 3 को 125 से multiply किया और 20 के table पे 50 पे आता है तो 7 को 50 से multiply किया इनको multiply करने के वाद हमारे पास जो number आए वो आए 7 into 1 इनको multiply किया 375 इनको multiply किया 750 ओबर 1000 अब अगर आप देखे हैं तो ये दो number plus के हैं positive हैं तो इन दोनों को add कर दिया और उसमें से फिरा 350 को subtract कर देंगे 7 plus 375 जो वो बनता है 382 382 minus 350 दोनों को subtract किया तो हमारे पास आएगा 32 और ये 8 के table पे कर जाएंगे दो बार तो हमारे पास आएगा 4 over 125 ये जो cutting है वो 8 के table पे होगी Thank you